चलो क्लास स्टार्ट करें, उससे पहले हमको एक बात बताओ। कल हम होमवर्क दिए थे कि एनसीईआरटी पढ़ के आना। कितने लोग एनसीईआरटी पढ़ लिए हैं, हाथ खड़ा कीजिए। कितने लोग एनसीईआरटी पढ़ लिए हैं? हर्ष क्यों नहीं पढ़े तुम एनसीईआरटी?
सर पूरा नहीं पढ़ पाए थे फर्स्ट ही पेज पढ़ नोट्स बनाने।
क्यों?
सर नोट्स बनाने में लेट हो गया था कल।
क्यों? नोट्स बनाने का स्टेप के पहले होमवर्क था कि पहले एनसीईआरटी पढ़ना है तब नोट्स बनाना है।
सॉरी सर नेक्स्ट टाइम से नहीं होगा।
अभिषेक अभिषेक क्यों नहीं पढ़ पाए तुम एनसीईआरटी?
सर मेरा कल बुक आने वाला था सर इसी बारिश के कारण नहीं आ पाया है। आ जाएगा।
कल से सब एक्सक्यूज नहीं दोगे, एनसीईआरटी डेली बाय डेली पढ़ना है, ठीक है।
यस यस।
शिवानंद, तुम कौन सा मीडियम का पढ़ा है NCERT? Hindi medium, English medium, कौन सा?
English medium.
समझ में आया था?
सर इलेवेंथ वाला बुक सर नहीं मिल रहा था।
समझ तो फिर कहाँ से पढ़ा तुम ये एनसीईआरटी?
ये वाला नहीं सर, हमको लगा आप पूछेंगे कौन सा बुक पढ़ता मतलब हिंदी इंग्लिश।
ठीक है, हम क्लास के बाद तुमसे बात करेंगे कौन सा बुक पढ़ना है तुमको। चलो स्टार्ट करते हैं क्लास। अब देखो क्या है कि हम तुमको सेल थ्योरी के बारे में सब कुछ बता चुके हैं, सेल के डिस्कवरी के बारे में सब कुछ बता चुके हैं। अब एक्चुअल में आगे जो हमको बढ़ना है तो कुछ देखो क्या है, मेरा पढ़ाने का तरीका थोड़ा अलग है, हम ये डिस्कशन कर देते हैं, ठीक है। क्योंकि देखो यार, हम बहुत सारे चैप्टर में क्या होता है ना कि अलग तरीके से पढ़ाते हैं, और कई सारे टीचर तो ऐसे होते हैं कि मेरे पढ़ाने के तरीके को लेकर इतना जलते हैं कि मतलब मेरे कंटेंट को जो मैं उल्टा पुल्टा इधर उधर करके पढ़ाता हूँ ताकि बच्चे को आसानी से समझ में आए, उस पर भी राजनीति करने लगते हैं। अब क्या बोला जाए इन पे। आप एनसीईआरटी पेज नंबर कल वहां तक पढ़े होंगे, मैं बताता हूँ कहाँ तक। कल आपने एनसीईआरटी पेज नंबर 126 तक पढ़ा होगा, ठीक है, यहाँ तक आपने पढ़ा है एनसीईआरटी, सॉरी एनसीईआरटी पेज में यहाँ तक पढ़ा है, ठीक है। अब देखो क्या है, इसके बाद एक हेडिंग डाला होगा, an overview of cell, an overview of cell. ये पेज नंबर 126 पर ही हेडिंग डाला हुआ है, ठीक है। समझते चलना हम क्या बोलना चाह रहे हैं। यहां से लेकर यहां तक, अब मैं बता रहा हूं कहां तक।
पेज नंबर 129 तक, जहाँ पर की हेडिंग डाला होगा, मैं बता दूँ आपको, इसके पहले तक, यूकैरियोटिक सेल के पहले तक, यूकैरियोटिक सेल के पहले तक, के पहले तक, ठीक है, an ever an overview of cell से यहाँ तक, ये मैं क्या कर रहा हूँ, अभी स्किप कर रहा हूँ। अब आप बोलोगे ऐसा क्यों? देखो भाई, इसमें जितना भी मैटर है ना, ये सारी की सारी ऑलमोस्ट सारी बातें हैं prokaryotes के बारे में है, ठीक है। और हम आपको prokaryotes काफी डिटेल में पढ़ाते हैं, कहाँ? किंगडम मोनेरा में, किंगडम मोनेरा में, जो आपके किस चैप्टर में आएगा मैं बता देता हूँ, एनसीईआरटी का चैप्टर बता देता हूँ, वो चैप्टर जब हम पढ़ेंगे तो हम वहाँ पे पढ़ते हैं पूरा का पूरा मैटर। ये आता है आपको चैप्टर नंबर टू में, चैप्टर नंबर टू जिसका नाम है बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन। तो जिस दिन हम लोग अब बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे, जब भी पढ़ेंगे चैप्टर, तो उस दिन हम इस पूरी कंटेंट को पढ़ेंगे नोट्स में, इस पूरी कंटेंट को। और हेडिंग होगा हमारा क्या? प्रोकैरियोटिक सेल, prokaryotes, और prokaryotes का पूरा फीचर्स के साथ, फंक्शन के साथ, स्ट्रक्चर के साथ, ये सारी बातें हम पढ़ेंगे बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में किंगडम मोनेरा वाले हेडिंग में। तो आप बोलोगे सर ये अभी एनसीईआरटी में ये टॉपिक क्या करना है हमको, तो आपको भी, भी क्या करना है, पेज नंबर 126 के एन ओवरव्यू ऑफ सेल से पेज नंबर एक सौ उनतीस के यूकैरियोटिक सेल के पहले तक का कंटेंट आपको भी अभी स्किप कर देना है। तो कब पढ़ना है? जिस दिन आपको बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन हम पढ़ा देंगे उस दिन आपको हम खुद बोलेंगे कि जाइए सेल वाले चैप्टर में लिखा है पढ़ लीजिए। अब आप बोलेंगे सर ये एनसीईआरटी ने यहाँ पे क्यों दिया है? एनसीईआरटी ने चैप्टर का नाम दिया है सेल, और वो पहले प्रोकैरियोटिक सेल के बारे में बता दिया आपको, एंड then eukaryotic cell के बारे में बताया। लेकिन हम क्या कर रहे हैं, आपको prokaryotes के बारे में पूरा का पूरा बात हम मोनेरा में ही बताएँगे। यहाँ बस क्या करने जा रहे हैं हम अब डिटेल में पढ़ने जा रहे हैं यूकैरियोटिक सेल के बारे में, और क्या होता है prokaryotes, क्या होता है eukaryotes, इसका भी आपको हम बेसिक आइडिया दे देंगे, लेकिन डिटेल बात आपको वहीं पर करते हैं हम बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में ही। तो बस छोटा सा आइडिया दे देंगे कि प्रोकैरियोट क्या होता है, eukaryotes क्या होता है। और हम आगे जो अभी पढ़ने वाले हैं पूरा का पूरा डिटेल में, वो पढ़ने वाले हैं क्या, यूकैरियोटिक सेल। तो इसका मतलब ये नहीं कि मैंने प्रोकैरियोटिक सेल छोड़ दिया। बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन जिनको पढ़ाया हूं, याद हो पिछले साल, पिछले वाले बैच में, उनको क्या जी कौन कौन पढ़े, हाथ खड़ा कीजिए। नवीन,
हाँ सर।
ने मोनेरा में पढ़ाया गया है ना ये सारी बातें?
हाँ सर पढ़ाए हैं।
हाँ तो जो जो पढ़े हैं पिछले साल उनको पता है, उनको वो उनको ये बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन पिछले साल वाले बैच में पढ़ाया गया था, तो वहीं पे हम पढ़ाते हैं। ऐसा नहीं कि हम छोड़ दे रहे हैं, नहीं, हम यहाँ नहीं पढ़ाएँगे ये चीज। क्यों नहीं पढ़ाएँगे? हम यहाँ पे आपको सेल का स्ट्रक्चर समझाना चाहते हैं और सेल का फंक्शन समझाना चाहते हैं। prokaryotes के अंदर स्ट्रक्चर और फंक्शन थोड़ा सा प्रिमिटिव टाइप का है, वो चीजें हम prokaryotes में ही बात करेंगे, इसलिए हम डायरेक्ट आ रहे हैं अब। तो ये चीज हेडिंग ले लीजिए आप, मतलब स्क्रीनशॉट ले लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और एनसीईआरटी में पेंसिल से लिख लीजिएगा कि यहाँ से यहाँ तक वाली मैटर हम लोग चैप्टर नंबर टू के साथ पढ़ेंगे। और बार बार मत पूछेगा सर ये इसमें डाउट है, इसमें डाउट है, मैं वही बोलूँगा जब बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन पढ़ाएँगे तब बताएँगे। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए अब हम लोग डायरेक्ट स्टार्ट करेंगे यूकैरियोटिक सेल। लेकिन यूकैरियोटिक सेल को स्टार्ट करने से पहले आपको हम एक बेसिक आइडिया देते हैं कुछ कुछ, क्योंकि इसके बिना आप नहीं समझ पाइएगा आगे, ठीक है। क्या बेसिक आइडिया देना भाई? सबसे पहला बात आपको हमको ये बताना है कि prokaryotes क्या होता है, ठीक है, और eukaryotes क्या होता है। Eukaryotes, Y O T S, eukaryotes क्या होता है? तो देखिए एक्चुअल में क्या होता है ना, इस कैरियो वर्ड जो देख रहे हो ना, karyo, karyo, this karyo words means nucleus. Karyo word का मतलब होता है न्यूक्लियस, न्यूक्लियस, ठीक है। और ई टी ई एस आप जो लास्ट में देख रहे हो टी ई एस, इसका मतलब होता है बियरिंग, मतलब रखने वाला, बियरिंग, बियरिंग, ठीक है। अब बात आता है क्या कि सर इस प्रो का मतलब क्या है और इस यू का मतलब क्या है। देखिए यू का मतलब होता है ट्रू और प्रो का मतलब होता है, आप फॉल्स तो नहीं कह सकते, लेकिन कि अगर यहाँ ट्रू बोले तो इस कंपैरिजन में आप यहाँ फॉल्स कह सकते हैं कंपैरेटिवली। अदरवाइज आपको मोर करेक्टली यहाँ क्या बोलना चाहिए, प्रिमिटिव। तो अगर आप यहाँ पे प्रिमिटिव वर्ड यूज कर रहे हैं तो यहाँ पे आप वर्ड कीजिए एडवांस्ड। तो देखिए अ-, असल में चक्कर क्या है, आपको आगे हम सेल के अंदर एक ऑर्गेनली पढ़ाएँगे जो एक डबल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनली होता है। मान लीजिए कि यह एक सेल है, यह एक सेल है और इधर एक यह सेल है। उस सेल के अंदर बहुत सारे डबल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनली होते हैं, जैसे कि ये देखिए आप, ये रहा न्यूक्लियस, इसी को कहते हैं न्यूक्लियस। पढ़ेंगे हम लोग इसका डिटेल स्ट्रक्चर पढ़ेंगे। डबल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनली होता है, दिस वन इज न्यूक्लियस।
तो जिसके अंदर न्यूक्लियस आपको दिख रहा है, देखिए पूरा का पूरा न्यूक्लियर मेम्ब्रेन वगैरह भी दिख रहा है क्लियरली। तो ये क्या है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन आउटर, ये क्या है, इनर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ये रहा outer nuclear membrane, outer nuclear membrane, inner nuclear membrane, और ये पूरा का पूरा न्यूक्लियस है। और न्यूक्लियस के अंदर है genetic material DNA, here this one, और वो क्रोमोजोम के अंदर है। वो कहाँ है, क्रोमोजोम के अंदर है। ये है क्रोमोजोम, और क्रोमोजोम के अंदर डीएनए मौजूद है। ये सब कुछ हम पढ़ेंगे आगे। तो अगर कोई ऐसा स्ट्रक्चर रख रहा है सेल, तो वो ट्रू न्यूक्लियस रख रहा है, वो एडवांस्ड न्यूक्लियस रख रहा है, उसका जेनेटिक मटेरियल ये जो डीएनए है, पहली बात तो क्रोमोजोम के अंदर पैक्ड है, वो क्रोमोजोम इस न्यूक्लियस के अंदर घिरा हुआ रखा हुआ है। तो ऐसे न्यूक्लियस को बोलते हैं ट्रू न्यूक्लियस या एडवांस न्यूक्लियस। और ऐसे न्यूक्लियस रखने वाले ऑर्गेनिज्म को कहते हैं eukaryotes, और ऐसे सेल को कहते हैं यूकैरियोटिक सेल। कितने लोगों को यूकैरियोटिक सेल क्लियर हो गया? हैंड रेज करें। छोटे छोटे बच्चे हैं, बताना पड़ेगा ना इसलिए। eukaryotes का मतलब सीधा सीधी मतलब क्या होता है, फिर से बता देते हैं। eukaryotes का मतलब होता है ऐसा सेल जिसके अंदर ट्रू न्यूक्लियस हो। और ट्रू न्यूक्लियस का मतलब क्या, न्यूक्लियस का दो मेम्ब्रेन हो, आउटर और इनर मेम्ब्रेन हो, अंदर में जेनेटिक मटेरियल क्रोमोजोम, उसके अंदर जेनेटिक मटेरियल क्या हो, डीएनए हो, मतलब डीएनए पूरी तरीके से पैक्ड है। लेकिन ऐसा भी सेल होता है जहां पर ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होता है, तो जेनेटिक मटेरियल इस तरीके से क्रोमोजोम के शेप में होता भी नहीं है। ऐसे ही साइटोप्लाज्म में ही कहीं ऐसे ऐसे बिखरा पड़ा हुआ रखा रहता है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है नहीं। यही है, यही यही इसको बोलते हैं हम लोग क्या, chromatophore, sorry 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 chromatophore नहीं, इसको हम लोग बोलते हैं क्या, फॉल्स क्रोमोजोम। क्या बोलते हैं, फॉल्स क्रोमोजोम, क्योंकि एक क्रोमोजोम के शेप का नहीं है। और इसके एक्चुअल में क्या होता है ना, एक प्रोटीन होता है जिसका नाम है हिस्टोन, एक प्रोटीन होता है जिसका नाम है हिस्टोन, ये सब बताएंगे आपको आगे। हिस्टोन प्रोटीन इसको इस तरीके से पैकेजिंग में हेल्प किया है। यहाँ पे वो हिस्टोन प्रोटीन नहीं होता है, इसलिए वो देखिए ना जैसे मन तैसे पड़ा हुआ है, जैसे मन तैसे रखा हुआ है बस। तो ये क्या आपका फॉल्स क्रोमोजोम है और उसके अंदर डीएनए है, किसी प्रकार का कोई न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं है। तो आपको नहीं लगता कि इस प्रकार का जो जेनेटिक मटेरियल डीएनए है ये थोड़ा प्रोटेक्शन में नहीं है और थोड़ा एडवांस टाइप से रखा हुआ नहीं है, जैसे मैंने तैसे साइटोप्लाज्म में रखा हुआ है, तो इसलिए इसको बोलते हैं prokaryotes. क्यों भाई? प्रो का मतलब पहले, मतलब किससे पहले, जो ट्रू न्यूक्लियस था उससे पहले ये सेल इवॉल्व हुआ था। प्रोकैरियोट में आपको बताएंगे, पहले ये सेल आया था, तो इसलिए इसको बोला प्रिमिटिव, फॉल्स, फॉल्स न्यूक्लियस। इसको न्यूक्लियाइड बोलते हैं, पूरे के पूरे स्ट्रक्चर जो है ना, पूरा स्ट्रक्चर इसको बोलते हैं न्यूक्लियाइड, not nucleus, nucleoid. ये टर्म देख लो, न्यूक्लियोइड कहते हैं इसको।
तो ये सब बात नोट्स में नहीं लिखा है, क्योंकि ये सब बात आपको हम कहाँ पे पढ़ाएँगे, मोनेरा में। लेकिन हाँ अभी क्या है कि थोड़ा बहुत बेसिक बताना पड़ेगा, तब आगे आगे आपको समझ में आएगा। तो ये prokaryotes हुआ और ये eukaryotes हुआ। तो prokaryotes सीधा सीधी मतलब क्या है, फॉल्स क्रोमोसोम होगा वहाँ पे, न्यूक्लियस नहीं होगा। जबकि यहाँ ये क्या है, ये न्यूक्लियस है, ट्रू न्यूक्लियस है। और ये क्या है, फॉल्स न्यूक्लियस, इसको बोलते हैं न्यूक्लियोइड। फॉल्स क्रोमोसोम है, ट्रू क्रोमोसोम भी नहीं है, और उसके अंदर डीएनए है। तो ऐसे ऑर्गेनिज्म जो ऐसा इस टाइप का न्यूक्लियोइड वाला स्ट्रक्चर रखते हैं, न्यूक्लियस नहीं रखते हैं, उसको बोलते हैं prokaryotes. और ऐसे सेल को बोलते हैं प्रोकैरियोटिक सेल। और अब मैं आपको ये भी बता दूँ, जो यूकैरियोटिक सेल होते हैं ना, उसके अंदर और भी कई सारे मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेली होते हैं। जैसे हम पढ़ेंगे, सब पढ़ेंगे। जैसे ये रहा क्लोरोप्लास्ट, वो भी डबल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेली होता है, ये रहा क्लोरोप्लास्ट। ऐसे ही माइटोकॉन्ड्रिया भी होता है, here this one is mitochondria like this, ये भी डबल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेली होता है। और कई सारे सिंगल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेली भी होते हैं। जैसे मान लो लाइसोसोम है, ये वैक्यूल्स है मान लो इस टाइप से, मान लो ये राइबोसोम है, है ना, इस टाइप का राइबोसोम है। तो कई सारे और भी मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेली होते हैं, लेकिन इसके अंदर most of the membrane bound organelle नहीं होता है, होता ही नहीं इसके अंदर मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेली। हाँ, लेकिन एक चीज ऐसा है जो मेम्ब्रेन से घिरा हुआ नहीं रहता, इसका नाम राइबोसोम है। Membrane, ribosome is not membranous, membrane bound organelle. तो राइबोसोम ये पूछा भी जाता है, राइबोसोम यहाँ पे भी मिलेगा और राइबोसोम यहाँ पे भी मिलेगा, लेकिन ये मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेली है ही नहीं। तो यहाँ पे कोई भी मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेली नहीं है। देखो ये क्या था मैं बता दूँ, ये क्लोरोप्लास्ट था, इधर क्लोरोप्लास्ट नहीं है। ये क्या था, माइटोकॉन्ड्रिया था, इधर माइटोकॉन्ड्रिया नहीं है। ये क्या था, लाइसोसोम था, इधर लाइसोसोम नहीं है। ये क्या था, वैक्यूल्स था, इधर वैक्यूल्स नहीं है। इधर राइबोसोम था, तो राइबोसोम है, कोई बात नहीं है, ribosome is not membrane bound organelle. तो prokaryotes में मोटा मोटी तौर पे तुम बात करोगे तो मैं ये सेल मेम्ब्रेन है काली वाली, और उसके अंदर न्यूक्लियोइड और थोड़ा बहुत राइबोसोम, और भी अंदर में बहुत कुछ होता है, बताएँगे prokaryotes के अंदर। लेकिन मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेली इसके अंदर नहीं है, और जबकि इसके अंदर बहुत सारे मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेली है और साथ में न्यूक्लियस भी है। तो ये सेल थोड़ा एडवांस टाइप का है और पहले इवॉल्व हुआ होगा prokaryotes इस नेचर में, और तब उसी से मॉडिफाई हो, हो, हो के धीरे धीरे eukaryotes बन गया। तो ये है prokaryotes और eukaryotes के अंदर मोटा मोटा मोटी डिफरेंस मैंने बताया, जिससे आपको सेल चैप्टर में आगे थोड़ा कन्वीनियंट रहे, आप समझ पाए चीजों को कि हम क्या बात कर रहे हैं आपसे। बोलो आप ये बात मतलब प्रोकैरियोट और यूकैरियोट में सभी को अंतर क्लियर है? एक बार हैंड रेज कर दो सभी लोग, जिनको दिक्कत है वो डाउट पूछ सकता है, जिनको दिक्कत है वो डाउट पूछ सकता है।
शिवानंद, समझ में नहीं आया?
आ गया सर।
तो हैंड रेज करो।
सर हीट स्टोन क्या होता है सर?
हीट स्टोन ये कहाँ से आ गया भाई नया वर्ड? ये बोलना चाह रहे हो हीट।
सर इसमें लिखा हो।
अरे यार हिस्टोन बोलो ना यार, हिट स्टोन।
हिस्टोन बोल रहा है सर शायद।
हिस्टोन मैं बता दूँ, बताएँगे आगे। हिस्टोन एक प्रोटीन होता है, सुनिएगा ध्यान से। हिस्टोन एक प्रोटीन होता है। होता क्या है कि जो डीएनए है ना, डीएनए या मान लो डीएनए है, बताएँगे आगे सब बताएँगे। ये डीएनए ना, इस डीएनए को एक प्रोटीन की मदद से क्या किया जाता है, पूरा का पूरा पैक्ड किया जाता है, पैकेजिंग, ठीक है। मतलब एक धागे के अंदर ये होता है डीएनए, ये पूरा का पूरा डीएनए और ये इस धागे से ऐसे ऐसे जुड़ा रहता है, ठीक है, ऐसे इस टाइप से। और इस धागे को पूरे अच्छे तरीके से लपेट लपाट के पूरा मैकेनिज्म बताएँगे कैसे लपेटते हैं। तो उसमें जो प्रोटीन होता है ना, ये प्रोटीन उस धागे को लपेटने में हेल्प करता है। और वो धागा होता है क्रोमेटीन, टीन मतलब धागा, क्रोमेटीन, क्रोमो मतलब कलर, टीन मतलब धागा। तो ये हिस्टोन प्रोटीन उस क्रोमेटीन को लपेट लपाट के फाइनली इस टाइप का बना देता है, फाइनली इस टाइप का बना देता है, और इसको बोलते हैं क्रोमोजोम, ठीक है। तो इसमें जो हेल्प किया वो हिस्टोन प्रोटीन किया है। तो हिस्टोन प्रोटीन केवल, ये प्रोटीन है, हिस्टोन प्रोटीन है, ये केवल eukaryotes में मिलता है, prokaryotes में मिलता ही नहीं है। तो इसीलिए इस टाइप का स्ट्रक्चर यहाँ पे नहीं है, इसलिए इसको फॉल्स क्रोमोसोम बोले। तो तुम बोलोगे सर इतना भी जो ये लिपट लपाट पाया है, इतना भी कैसे लपटा? तो यहाँ हिस्टोन प्रोटीन तो नहीं होता, उसके बदले में एक प्रोटीन होता है जिसको बोलते हैं पॉलीअमीन। ये बात prokaryotes में पढ़ाएँगे, मत लिखना अभी। पॉलीअमीन प्रोटीन होता है जो इसी टाइप का काम करता है, लेकिन इतना काम नहीं कर देगा कि ये इस टाइप का क्रोमोसोम बन जाए, नहीं, ये नहीं बना पाता। ये बस क्या करता है, जो भी डीएनए वीएनए है सबको समेट समाट के एक जगह कोने में रखवा देता है पॉलीअमीन। तो कुल मिला के पॉलीअमीन prokaryotes में और हिस्टोन eukaryotes में जेनेटिक मटेरियल को कंडेंस करके रखने के लिए काम आता है। बस अब बोलो क्लियर हो गया क्या हिस्टोन?
Yes sir.
और किसी को डाउट हो तो पूछो, फिर बढ़ते हैं आगे हम। क्लियर? तो ये बात आपको नोट्स में नहीं लिखा मिलेगा, क्योंकि देखिए यार आपको पूरा सेल आगे पढ़ाएँगे यूकैरियोट तो आपको यूकैरियोट समझ में आ जाएगा। prokaryotes पूरा डिटेल में पढ़ाए हुए हैं पिछले वाले बैच में, इस वाले बैच को भी पढ़ाएँगे, नई बैच जो स्टार्ट हुई है तो सबको समझ में आ जाएगा। फिर भी अगर कोई बच्चे को कंफ्यूजन होता है बार बार प्रोकैरियोट यूकैरियोट क्या है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको हनुमान चालीसा के तहत आप अपने मोबाइल में हमेशा हमेशा रखिए। जैसे हनुमान चालीसा रखते हैं ना, कहीं भूत आ जाएगा तुरंत पढ़ लेंगे। बस इस स्क्रीनशॉट को आप अपने पास रख लीजिए। कोई भी डाउट होगा तो आप इस स्क्रीनशॉट को देख के आप याद कर सकते हैं कि क्या अंतर बताए थे सर प्रोकैरियोट और यूकैरियोट में। तो स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी से, वन टू थ्री क्लिक। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम और बेसिक आइडिया बताते हैं दो चीजों में। आपको आगे वर्ड सुनने को मिलेगा यूनिसेलुलर और multicellular.
Unicellular organism है ना, और multicellular organism. ये डिफरेंस भी आपको देखने को नहीं मिलेगा नोट्स में कहीं पे भी। मतलब ये बेसिक बेसिक बातें हैं। असल में क्या है ना, बच्चे भी टेंथ पास करके आए, कुछ बच्चे तो टेंथ में ही है, वो मेरा बैच, बैच ज्वाइन कर लिए, तो उनको ये बताना पड़ेगा। तो कोई बात नहीं है, टारगेट के बच्चे भी अगर हैं इसमें तो कोई बात नहीं, घबराने की क्या बात है, आप भी सीख ही लोगे, आपको भी कितना आता है आपको भी पता है, सीखने में क्या जाता है। यूनिसेलुलर, देखो यूनि का मतलब क्या होता है एक, यूनि का मतलब क्या होता है एक, इसी को मोनो भी कह सकते हो तुम। यूनि का मतलब वन, और मल्टी का मतलब जानते हो अनेक, मतलब मोर देन वन। और यहाँ पे वर्ड दिख रहा होगा सेल्यूलर मतलब सेल, और यहाँ पे भी वर्ड दिख रहा होगा सेल्यूलर मतलब सेल। मतलब अगर ऑर्गेनिज्म एक ही सेल का बना हुआ हो, मतलब एक सिंगल सेल ही ऑर्गेनिज्म हो, मतलब ऑर्गेनिज्म बना ही हुआ हो सिंगल सेल का, तो वो क्या हो सकता है, वही होगा Unicellular organism, वही होगा Unicellular organism. बात आती है मल्टी सेलुलर की, तो मल्टी सेलुलर के अंदर क्या बात है कि कई सारे सेल मिलकर ऑर्गेनिज्म बनाए हुए हैं, कई सारे सेल मिलकर ऑर्गेनिज्म बनाए हुए हैं, कई सारे सेल है भाई, कई सारे सेल है, एक नहीं कई सारे सेल मिलकर फाइनली ऑर्गेनिज्म का फॉर्मेशन हुआ है, एक नहीं कई सारे सेल है, कई सारे सेल है। ये देखिए, तो ये बेसिक डिफरेंस है क्या कि अगर कई सारे सेल मिलके, अब आप बोलेंगे सर यहाँ पे दो सेल बना दिए हैं, दो अलग अलग केस है। देखिए ये एक सेल जो है अपने आप में एक ऑर्गेनिज्म है। अब यूनिसेलुलर बोला तो बच्चे के मन में डाउट आ रहा होगा सर यूनिसेलुलर prokaryotes भी हो सकता है और eukaryotes भी हो सकता है, या फिर केवल प्रोकैरियोट होगा या फिर केवल यूकैरियोट होगा। तो जवाब है यूनिसेलुलर प्रोकैरियोट भी हो सकता है और यूनिसेलुलर यूकैरियोट भी हो सकता है। प्रोकैरियोट होगा तो अंदर में क्या न्यूक्लियस नहीं होगा, और यहाँ पे देखिए न्यूक्लियस। अगर यूकैरियोट हुआ तो न्यूक्लियस होगा, इसके साथ साथ और क्या होगा, वहां पे क्लोरोप्लास्ट भी होगा, ये देखिए क्लोरोप्लास्ट, और क्या होगा माइटोकॉन्ड्रिया भी होगा, ये देखिए माइटोकॉन्ड्रिया, और क्या होगा लाइसोसोम here, vacuoles here, और भी राइबोसोम, राइबोसोम तो खैर उसमें भी होगा, राइबोसोम तो खैर यहाँ पे भी होगा, लेकिन इसमें और वो सब ऑर्गेनेली नहीं जो इधर है, लेकिन ना एक सिंगल सेल ही ऑर्गेनिज्म है। अच्छा यहाँ पे जेनेटिक मटेरियल कैसे होगा, बस वही साइड में कहीं से पड़ा होगा, और क्या इसके अंदर और भी बहुत चीज होगा जो इसमें नहीं है, वो बताएंगे prokaryotes में। तो कहने का मतलब ये है कि आप ये चीज देख रहे हैं कि इसमें बहुत सारे मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेली हैं जो अभी आपको मैंने यहाँ पर बताया। तो इसका मतलब कि ये कैसा Unicellular organism है, ये यूनिसेलुलर ये यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है, जबकि ये यूनिसेलुलर, क्योंकि एक सिंगल सेल ही अपने आप में ऑर्गेनिज्म है, यूनिसेलुलर प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है। अब आपके दिमाग में हम खुजली से हो रही होगी, सर एग्जांपल बता दीजिए। हाँ बता दे रहे हैं, सुन लो, बता दे रहे हैं। इसका एग्जाम्पल, इसका एग्जाम्पल सुनना चाहोगे? मोस्ट ऑफ द बैक्टीरिया, मतलब ऑल मोनेरा, सीधा बोलो all Monera, all members of Monera. Monera क्या है बात आपको बताएँगे बायोलॉजिकल क्लब में। मतलब मोनेरा एक किंगडम है, एक बड़ा सा ग्रुप है जिसमें बैक्टीरिया आते हैं। All members of Monera are unicellular prokaryotes. लो भाई आ गया। जैसे कि बैक्टीरिया लिख लो ना, कोई भी बैक्टीरिया का नाम ले लो, बैक्टीरिया एक सिंगल सेल का होता है, बस सिंगल सेल ही अपने आप में वो ऑर्गेनिज्म है। अब इस सिंगल सेल को ही सारे काम करने हैं, चाहे वो रिप्रोडक्शन हो है, चाहे वो रेस्पिरेशन हो है, चाहे वो डाइजेशन हो, चाहे वो एक्सक्रीशन हो, ग्रोथ हो, जो भी काम करना है इस सिंगल सेल को ही करना है। सिंगल सेल ही ऑर्गेनिज्म है, ऑर्गेनिज्म बना ही सिंगल सेल का है। Example all members of Monera, मतलब बैक्टीरिया। अभी बस इतना याद रख लो, all bacteria single single cell के ऑर्गेनिज्म बने होते हैं। अब तुम सोच रहे हो सर ऐसा कोई ऑर्गेनिज्म जो यूनिसेलुलर यूकैरियोट हो, मतलब एक सिंगल सेल ही ऑर्गेनिज्म हो, लेकिन उसके अंदर बहुत सारे मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेली भी हो। यस, अमीबा, अमीबा, पैरामीशियम, मतलब प्रोटोजोआ, प्रोटोजोआ। तो अगर हमें एक लाइन में बोलना चाहें कि कौन कौन यूनिसेलुलर eukaryotes है, जैसे मैंने यहाँ बोला ना ऑल मेंबर्स ऑफ मोनेरा, तो मैं यहाँ पे बोल दूँगा all members of, all members of Protista. जैसे कि मोनेरा एक किंगडम है ना, बड़ा सा ग्रुप, वैसे प्रोटिस्टा एक बड़ा सा ग्रुप है, उसमें जितने भी मेंबर है ना सिंगल सेल के ऑर्गेनिज्म बने होते हैं, और लेकिन उसके अंदर न्यूक्लियस होता है। ये देखो, this one nucleus, this one is chloroplast, mitochondria, vacuoles, lysosome, ribosome, membrane bound organelle होता है खूब सारा। तो बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिज्म है जो यूनिसेलुलर प्रोकैरियोट है, जैसे बैक्टीरिया। बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिज्म है जैसे यू, जो यूनिसेलुलर eukaryotes हैं, जैसे प्रोटोजोआ है, अमीबा, पैरामीशियम। एक्चुअली प्रोटोजोआ में अमीबा, पैरामीशियम वगैरह आते हैं, आप आगे पढ़ोगे तो पता, पता चल जाएगा। तो बोलो कितने जितने समझ में आ गया, हंड्रेड करो। यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म क्या होता है, और यूनिसेलुलर में फिर यूनिसेलुलर prokaryotes और यूनिसेलुलर eukaryotes. एग्जाम्पल मोटा मोटी तौर पे इधर मोनेरा, इधर प्रोटिस्टा, वो भी याद नहीं रहते, इधर सारे बैक्टीरिया इधर आते हैं, सारे, अ, प्रोटोजोआ के मेंबर मतलब अमीबा वगैरह इधर आते हैं। शिवानंद नहीं समझ में आया? शिवानंद।
Yes sir.
देखो तुमको हैंड रेज करने सिखा रहे हैं। अरे हर्ष बताओ हैंड रेज किधर कैसे किया जाता है उधर से?
राइट के डाउनवर्ड कॉर्नर में बॉटम राइट कॉर्नर
जाओ शिवानंद।
पे थ्री डॉट पे मोर लिखा होगा।
हाँ हो गया हो गया, किया ना अभी शिवानंद, देखा?
Yes sir.
हाँ तो जब भी बोलेंगे हैंड रेज करो तो ऐसे ही हैंड रेज कर देना, ठीक है? समझ में आ गया है ना अभी? अरे अभी समझ में आ गया है ना ये?
Yes sir.
चलो तो ये हो गया क्या तुम्हारा Unicellular organism. अब बेसिक बेसिक बात कर रहे हैं, ये सब चीज तुमको भी नोट्स में लिखा हुआ नहीं मिलेगा, क्योंकि देखो क्या है ना, अभी तुम हमसे पूरा बायोलॉजी पढ़ोगे ना तो ये सब चीज कोई टॉपिक थोड़ी जो पढ़ाया जाए, बस बता दे रहे हैं ताकि तुमको छोटी छोटी बातें पता चले। बाकी सारी बातों का तुमको एक्सप्लेनेशन ना वहां पे जब हम पढ़ाते हैं बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन तो बहुत अच्छे से बताते हैं, ठीक है, जो पढ़े वो जानते हैं। अब आते हैं multicellular organism में। तो एक बेसिक डिफरेंस अभी निकल के आएगा सामने, वो जानना जरूरी है। Multicellular organism मैं आपको बता दूं, जितने भी multicellular organism है वो eukaryotes ही हैं, eukaryotes ही हैं, कोई prokaryotes नहीं है। Multicellular organism ऐसे देखो, ऐसे तो अगर हम बात करेंगे कि मल्टी सेलुलर क्या prokaryotes हैं कि नहीं है, कुछ कुछ prokaryotes आपको मिल जाएंगे, ऐसा नहीं है कि नहीं मिलेंगे, लेकिन मोस्टली eukaryotes ही है, ऐसे बोलो, क्योंकि और बोलोगे तो फिर कॉन्ट्राडिक्शन खड़ा हो जाएगा। तो multicellular mostly eukaryotic organism है, और ये बात पक्की है कि अगर कोई एक सिंगल ऑर्गेनिज्म है वो मल्टी सेलुलर है तो उसके एक सेल में न्यूक्लियस होगा, सब में न्यूक्लियस होगा, सब में ही न्यूक्लियस होगा यार, सब में ही न्यूक्लियस होगा, और डबल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनली होगा, है डबल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनली होगा, सब में ही न्यूक्लियस होगा, ये रहा, सब में ही न्यूक्लियस है भाई, डबल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनली है। माइटोकॉन्ड्रिया सब में होगा, मतलब जो अब सेल के अंदर जो भी मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनली होना है डिफरेंट डिफरेंट सेल में सब जगह है। अब सवाल ये है कि सर यहाँ तो एक सिंगल सेल ही सारा काम कर देता था, सेल को, उसी सेल को रिप्रोडक्शन करना है, उसी सेल को रेस्पिरेशन करना है, उसी सेल को डाइजेशन करना है, उसी सेल को एक्सक्रीशन करना है, सब काम ही उसी को करना है। लेकिन सर क्या यहाँ पे हर सेल हर काम करेगा? जवाब है नहीं। तो यहाँ पे एक टर्म आएगा, लेबर ऑफ डिवीजन, लेबर ऐसे division of labour, sorry sorry division of labour, division of labour. Labour मतलब समझते हो, वर्क, काम। यहाँ पे तो सारा काम एक को ही करना है, तो बंटवारा क्या, सब कुछ खुद ही करना है। अब यहाँ पे बहुत सारे सेल हैं, तो चलो भाई इन तीनों सेल ने बोला क्या कि चलो मैं आज से रिप्रोडक्शन करने के लिए इवॉल्व हो जाता हूं, मैं केवल रिप्रोडक्शन में काम आऊंगा।
फिर इन इन तीनों ने क्या बोला कि चलो मैं आज से केवल एक्सक्रीशन के काम आऊँगा, मैं एक्सक्रीशन का सारा काम देख लूँगा। इन तीनों ने बोला कि चलो मैं आज से डाइजेशन के काम आऊँगा, मैं डाइजेशन का सारा काम देख लूँगा, चलो। फिर इन इन तीनों ने बोला कि चलो मैं रेस्पिरेशन का सारा काम देख लेता हूँ, चलो ये रिप्रोडक्शन ये रेस्पिरेशन। ऐसे इन तीनों ने कुछ और बोला। तो group of cells which performs common function and having same structure is known as tissue. मतलब यहाँ पे टिश्यू एक वर्क कर रहा है और ऐसे एक ऑर्गन के अंदर कई सारे टिश्यू होते हैं, मतलब टिश्यू मिलकर फिर एक ऑर्गन बना लिया होगा। जैसे हमारा लंग्स है, लंग्स में कई सारा सेल है और ग्रुप ग्रुप में है, तो लंग्स में कई सारे टिश्यूज हैं। ऐसे ही मान लीजिए कि हमारे, हमारा एक ऑर्गन है, हमें, हम एक ऑर्गेनिज्म है, तो हमारे अंदर केवल ऑर्गन के नाम पे लंग्स थोड़ी है, हार्ट भी है, इंटेस्टाइन भी है, पढ़ेंगे आगे ह्यूमन फिजियोलॉजी में। तो हर ऑर्गन अलग अलग टिश्यू से बना है और टिश्यू के अंदर सेम टाइप के सेल है। और यहाँ पे क्या हो रहा है, हमारा लंग्स काम आ रहा है सांस लेने में, एलिमेंट्री कैनाल काम आ रहा है खाना पचाने खाने में, हमारा एनएस काम आ रहा है मतलब कि मटेरियल को निकालने में, पेनिस काम रिप्रोडक्शन में भी आ रहा है और एक्सक्रीशन में भी आ रहा है मेल में, हमारा ये बोन वोन काम आ रहा है सपोर्टिव स्ट्रक्चर में। तो मतलब कि डिफरेंट डिफरेंट काम डिफरेंट डिफरेंट टिश्यू सेल्स को मिल गया। तो यहाँ डिवीजन ऑफ लेबर देखने को मिलता है, जबकि यहाँ डिवीजन ऑफ लेबर देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि यहाँ सिंगल सेल ही सारा काम करता है। तो मोटा मोटी जो डिफरेंस है, डिफरेंस यही है डिवीजन ऑफ लेबर का। और आपको क्या लगता है कि पहले दुनिया में कौन आया होगा? ये कॉम्प्लेक्स, पता है ये चीजें कॉम्प्लेक्स है यार। आपको क्या लगता है कि जो रिप्रोडक्शन करने वाले सेल हैं, क्या उसको डाइजेशन करने वाले सेल से कनेक्शन नहीं रखना पड़ता होगा? बिल्कुल रखना पड़ता होगा। क्या रिप्रोडक्शन करने वाले सेल को एक्सक्रीशन करने वाले सेल से कनेक्शन नहीं रखना पड़ता होगा? बिल्कुल रखना पड़ता होगा यार। हर सेल का आपस में कहीं ना कहीं कनेक्शन होगा, एनी एनी पर्पस के लिए आपस में मटेरियल का एक्सचेंज कर रहे होंगे। और ऐसे क्या होता है कि बॉडी का फंक्शन जो है कॉम्प्लेक्स हो जाता है। तो नेचर में पहले सिंपल चीजें आई है, बाद में कॉम्प्लेक्स चीजें आई है। तो पहले दुनिया में Unicellular organism आया, यूनिसेलुलर में भी पहले प्रोकैरियोट आया है, फिर यूनिसेलुलर में यूनिसेलुलर यूकैरियोट आया, और फिर आया है मल्टीसेलुलर। तो ये है पूरा का पूरा आपका यूनिसेलुलर और multicellular organism का एक बेसिक आइडिया आपके सामने कि कहाँ डिवीजन ऑफ लेबर देखने को मिलेगा और कहाँ डिवीजन ऑफ लेबर नहीं देखने को मिलेगा, कहाँ न्यूक्लियस मिलेगा, कहाँ मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेली देखने को मिलेगा। ये मतलब बेसिक आइडिया है आपके सामने। ये चीजें इसलिए बता दिए कि आगे जब भी मैं बोलूं यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, यूनिसेलुलर सेल है, प्रोकैरियोटिक सेल है, तो मतलब आपके दिमाग में एक आइडिया हो कि क्या होता है यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर और क्या होता है प्रोकैरियोटिक। क्या बच्चे हो, अभी आप टेंथ पास करके आए हो, अभी कुछ बच्चे तो टेंथ में ही है, मतलब इलेवेंथ का स्टडी स्टार्ट कर दिए, तो उनको कैसे पता चलेगा? तो ऐसे पता चलेगा, मैंने बता दिया मोटा मोटी तौर पे क्या होता है।
अब बाकी अगर आप क्या है कि आपको अगर ये चाहिए कि यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर क्या होता है, मैं बोल रहा हूँ, आगे जब हम पढ़ेंगे तो हम लास्ट में आपको बेसिक डिफरेंस लिखा भी देंगे नोट्स में। लेकिन अगर आप चाहते हो कि नहीं सर हम भूल जाएँगे बाद में तो कोई बात नहीं है। क्लास के बाद वीडियो देख के दोबारा यूट्यूब पर से मेरा वीडियो देख के अपना नोट्स में ऐड कर लेना कि Unicellular क्या होता है मल्टी सेलुलर में क्या होता है, उसके बीच में डिफरेंस क्या है। prokaryotes क्या होता है eukaryotes क्या होता है, उसके बीच में डिफरेंस क्या है। अगर आपको लगता है भूल जाएँगे तो आप लिख लेना वीडियो देख के। ये चीज़ें भी लिखाने से कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि ये चीज़ें आगे ऑलरेडी आते रहेगी। तो ये आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, बहुत ज़्यादा चाहते हो तो। बाकी यूट्यूब पे तो वीडियो पड़ा ही रहेगा। जब ये भूल जाओगे Unicellular multicellular क्या होता है, जाके वीडियो देख लेना। तो ये कुल मिला के आपका बेसिक्स है। अब हम स्टार्ट करेंगे यूकैरियोटिक सेल का स्ट्रक्चर। तो नए मीटिंग में हम स्टार्ट होते हैं, तब हम स्टार्ट करेंगे यूकैरियोटिक सेल का स्ट्रक्चर। तब तक आप क्या करो, नोट्स में कुछ भी लिखा हुआ नहीं है। आप अपना माइंड से सोचो कि प्रोकैरियोट और यूकैरियोट के बीच में हम क्या अंतर बता दिए। ये फ़ोटो ले लो, ये भी फ़ोटो ले लो लो, ये भी फ़ोटो भी ले लो। वन टू थ्री क्लिक, ठीक है। और जब तक नया मीटिंग में क्रिएट नहीं करता हूँ तब तक आप ये भी सोचो कि you unicellular और मल्टी सेलुलर में क्या अंतर होता है। फिर यूनिसेलुलर में यूनिसेलुलर प्रोकैरियोट और यूनिसेलुलर यूकैरियोट, मतलब ये सब बातें आप दिमाग में चलाओ, फिर हम मिलते हैं नए मीटिंग में, ठीक है। चलिए।